हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो सब लोग? चिंटू है आज क्लास में। <laughs> चिंटू आ गया आज। लास्ट क्लास में कहा था ना कि चिंटू आ नहीं रहा, पकड़ के लाया हूँ आज चिंटू को। चलो, तो आज हम लोग बात करने वाले हैं differentiation और इंटीग्रेशन की, कैलकुलस की। सबसे पहले differentiation पढ़ेंगे, उसके बाद अगले लेक्चर्स में हम लोग इंटीग्रेशन के बारे में चर्चा करेंगे। क्योंकि जो लास्ट क्लास में हमने बातें करी है या लास्ट क्लास तक बातें करी है, हमने कहा कि इक्वेशंस ऑफ Motion वहीं पे यूज कर सकते हैं जहां पे एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म है। यूनिफॉर्म मतलब कि उसकी डायरेक्शन एंड मैग्नीट्यूड दोनों ही कांस्टेंट रहे। लेकिन अगर एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म ना हो, एक्सेलरेशन कांस्टेंट ना हो, तब क्या होगा? तो उस सिनेरियो की चर्चा करता है कैलकुलस। उसके लिए हम लोग कैलकुलस पढ़ते हैं। कैलकुलस एक मैथ्स का टॉपिक है और इसको हम लोग Physics में जितना जरूरत है उतना पढ़ लेंगे। बाकी कैलकुलस का पार्ट ट्वेल्थ क्लास के मैथमेटिक्स में आता है नॉन मेडिकल वालों के लिए, और मेडिकल वालों के लिए जितना जरूरत है Physics में उतना हम पढ़ लेंगे, राइट? ओके, सो मेरा नाम है Gagandeep SIngh और मैं हूं आपका मास्टर, और ये अपना बहुत ही ब्यूटीफुल सा चैनल जिसका नाम है Newton Paaji. Let's talk about differentiation. ठीक, तो differentiation पढ़ने से पहले हम लोग ये समझते हैं कि इसकी जरूरत क्यों आन पड़ी, क्या हो गया ऐसा कि differentiation की जरूरत पड़ी। तो सबसे पहले मैं तुम्हें एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूं। मान लो कि अपने पास एक ये स्ट्रेट लाइन है, है ना? स्ट्रेट लाइन है, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सीधी लाइन जा रही है, स्ट्रेट बोलते हैं इसको। ओके, क्या इसकी स्लोप निकाल सकते हैं? हाँ बिल्कुल आराम से। कोई भी दो पॉइंट पकड़ लो, इसका y2 two minus Y one कर देंगे और x2 two minus x one कर देंगे। आ, तो y2 minus Y one तो ये आ जाएगा डेल्टा y, और x2 minus x one ये आ जाएगा डेल्टा x। Slope निकालना क्या बड़ी बात है, बहुत आसान है। तो स्लोप लिख दी इसकी delta y by delta x। हाँ जी, बहुत आसान। हाँ कि ना चिंटू?
हाँ जी सर।
बहुत बढ़िया। आगे सुनो, ये तो स्ट्रेट लाइन थी। फिर हमने कहा कि जो कर्व होता है, कर्व है ना, जो कर्व होता है उसकी स्लोप कैसे निकालते हैं? फिर तुम कहोगे सर जहां भी स्लोप निकालनी है वहां पे टेंजेंट बना लो। हाँ कि ना चिंटू?
जी सर।
बिल्कुल टेंजेंट बना लो। तो मैंने यहां पे टेंजेंट बना ली, कुछ ऐसी आई। मैंने यहां पे टेंजेंट बनाई, कुछ ऐसी आई। क्या तुम्हें टेंजेंट हर बार अलग अलग नजर आ रही है? स्लोप क्या तुम्हें हर पॉइंट पे डिफरेंट डिफरेंट नजर आ रही है? हाँ। इसकी स्लोप फिर निकालें कैसे, मैथमेटिकली कैसे निकालें? ये तो पता कि भाई यहां पे स्लोप कम है, यहां पे स्लोप ज्यादा है, लेकिन स्लोप निकालें कैसे, उसकी चर्चा करता हूं थोड़ी सी। <clears throat> देखो, मान लो कि ये अपना कर्व, मैंने दो पॉइंट ले लिए कर्व पे, एक ये एक ये, है ना, y और x x भी बना देता हूं। मान लो कि ये x और इधर y, दो पॉइंट ले लिए। यहां पे कुछ y1 की वैल्यू होगी y1, यहां पे कुछ y2 की वैल्यू होगी y2। ओ मैच नहीं करा, आ, ठीक, यहाँ पे कुछ x1 की वैल्यू और यहाँ पे कुछ x2 की वैल्यू है ना। अगर मैं y2 minus y one by x two minus x one करूँ तो मुझे क्या मिलने वाला है? देखो, हाँ, हाँ, तो ये तो मुझे मिला delta y which is y two minus y one, और ये मिला मुझे delta x which is x two minus x one. ये करने से जो स्लोप मिली वो तो मुझे इस स्ट्रेट लाइन की स्लोप मिली, हाँ कि ना, ये वाले की। लेकिन मुझे क्या ये स्ट्रेट लाइन की स्लोप चाहिए थी? ना, मुझे क्या चाहिए थी? कर्व की स्लोप। तो कर्व की स्लोप इससे आने वाली नहीं है, हाँ कि ना, बिल्कुल।
नहीं है।
फिर ये कर्व की स्लोप कैसे निकाली जाए? एक बात तो ये पक्की है कि इस कर्व की स्लोप हर पॉइंट पे डिफरेंट हो रही है। इसका मतलब मुझे अगर स्लोप बतानी है तो मुझे एक स्पेसिफिक पॉइंट लेना पड़ेगा कि मैं यहाँ की स्लोप बताना चाहता हूँ। ठीक, इतनी बात चमकी? ठीक, सुनो, तो अपने को एक पॉइंट लेना पड़ेगा। तो मैं कर्व में सबसे पहले एक पॉइंट ले लेता हूँ, तो पॉइंट के ऊपर चर्चा कर लेंगे। मान लो कि मैंने एक कर्व बना लिया कुछ ऐसा, और मैंने ये पॉइंट बना लिया, ये वाला पॉइंट मान लो। स्लोप कैसे निकालते हैं? हम लोग कहते हैं कि हम लोग तो slope delta y by delta x निकालते हैं भाई, इससे स्लोप निकल जाती है अपनी तो, कि change in y by change in x. अच्छा, एक पॉइंट के लिए क्या ही वाई का चेंज होगा? वो तो पॉइंट है, वाई में क्या ही चेंज आएगा और पॉइंट के लिए एक्स में क्या ही चेंज आएगा। तो डेल्टा वाई और डेल्टा एक्स निकालोगे कैसे?
हाँ।
डेल्टा वाई और डेल्टा एक्स पॉइंट के लिए तो आने वाला, समझे बात?
नहीं है।
हाँ जी सर।
ठीक, फिर इस पॉइंट की स्लोप निकाली कैसे जाए उस पर चर्चा करता हूँ। इस पॉइंट के थोड़ा सा उधर और थोड़ा सा इधर एक सेगमेंट ले लो। ले लिया मैंने, ये सेगमेंट बहुत बड़ा बना दिया है, तुमने बिल्कुल छोटा लेना है, चमका चमका चमका, बहुत छोटा। फिर इसको कर लो जूम। क्या कर लो? जूम। अगर तुम इसको जूम कर लोगे, ये बहुत छोटे सेगमेंट को अगर जूम कर लेंगे तो क्या दिखेगा तुम्हें? एक ये स्ट्रेट लाइन दिखेगी। चमका के नहीं चमका, बहुत बहुत छोटा सेगमेंट है ये, बहुत छोटा। अब बहुत छोटे में तुम्हें कर्व तो क्या ही नजर आएगा, लगभग स्ट्रेट लाइन नजर आएगी। इतना समझे?
Yes sir.
पक्का?
हाँ जी सर।
सोच लो।
जी सर।
ठीक, तो तुम्हें ये स्ट्रेट लाइन नजर आई, बहुत बढ़िया कि सर ये सेगमेंट को जूम करा तो स्ट्रेट लाइन नजर आ गई। ठीक है भाई, तो मैं वाई और एक्स एक्सिस बना रहा हूँ। क्या तुम कुछ कुछ ये वाला पार्ट यहाँ पे कर सकते हो? हाँ सर, स्ट्रेट लाइन के लिए ये करना अपने को आता है, कर लेंगे। लेकिन थोड़ा इसमें भी खेल है, सुनो। जब तुम किसी भी एक्स पे, मान लो कि ये ग्राफ के एक्स पॉइंट पे तुम स्लोप निकालना चाहते थे, है ना, एक्स पे स्लोप निकालना चाहते थे, क्या ये वाले पॉइंट के लिए जो दूसरे वाला पार्ट है, इस सेगमेंट का जो राइट एंड है, क्या वहाँ भी x की वैल्यू x ही होगी? लगभग उतनी ही होगी। अगर मैं बोलूं कि मैं एक हजार x की वैल्यू पे स्लोप निकालना चाहता हूँ, तो मैंने इसके दो सेगमेंट, एक सेगमेंट ले लिया, मैंने इसके दो पार्ट कर लिए कि मैं one zero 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 point zero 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 one और nine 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 point nine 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 nine, ये छोटा सा सेगमेंट ले लिया। क्या मैं ये सेगमेंट को लगभग हजार ही बोल सकता हूँ? हाँ। तो मैं इस सेगमेंट की चर्चा करने वाला हूँ जहाँ पे एक x की वैल्यू इतनी है और एक x की वैल्यू इतनी है, लगभग हजार ही है वो, मतलब बहुत ही छोटा सा x में चेंज आया। ये चेंज भी अभी बहुत बड़ा है, ये चेंज भी बहुत बड़ा है। मैं तो point zero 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 one की चर्चा करने वाला हूँ, बहुत छोटे चेंज की चर्चा करने वाला हूँ, ठीक है। तो मैं किसी भी x पे जब ये स्लोप निकालने वाला हूँ तो कैसे लिखेंगे हम लोग? मान लो कि ये जो अपना सेगमेंट था जिसकी मैंने ये चर्चा करी या जिसकी मैंने ये लाइन बनाई, वहाँ पे एक जगह था x, ठीक, x। मान लो कि इस सेगमेंट का ये जो x part है, x, x में चेंज, वो डेल्टा x है, ये डेल्टा x है, मतलब कि हम लोग डेल्टा x और आगे चले गए, ये डेल्टा x बहुत छोटा होगा, समझना इस बात को। तो यहाँ पे x की वैल्यू क्या आएगी? X plus delta x। तुम पहले x पे थे, फिर तुम डेल्टा x और आगे चले गए, तो कहाँ पे पहुँच गए? X plus delta x पे। हाँ कि ना? बिल्कुल सर, सही बोल रहे हो आप। अच्छा, ये जो ग्राफ होगा ये y और x में ग्राफ है, हाँ कि ना? बिल्कुल, कुछ ऐसा कि y is equal to x square या y is equal to x cube या y is equal to two x square, kind of, हाँ कि ना? बिल्कुल। अब मैथ्स में होते हैं एक फंक्शंस, क्या होते हैं? फंक्शंस। ये y भी फंक्शन है, किसका? X का। समझो, ये y is a function of x because y x पे डिपेंड कर रहा है, y x पे डिपेंड कर रहा है। जैसे जैसे x की वैल्यू चेंज होगी y change हो जाएगा, y की डिपेंडेंसी है x पे। तो मैथ्स में लिखा जाता है कि y is a function of x, इस तरीके से लिखते हैं, आएगा तुम्हारे फंक्शंस में, ठीक है, कि y x का फंक्शन है। फंक्शन मतलब कि y की डिपेंडेंसी x पे, समझे बात? जब x की वैल्यू x होगी तब y की वैल्यू क्या होगी? Fx। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि y की वैल्यू आ गई fx।
कि जब x था तो y की वैल्यू fx थी, हाँ कि ना? बिल्कुल। अच्छा, जब x की value x plus delta x होगी तब y क्या लिखा जाएगा? यहां पे लिखा जाएगा y क्या लिखा जाएगा? F of x plus delta x। चमका चमका चमका। क्या किया मैंने? मैंने एक कर्व लिया, जिस पॉइंट पे स्लोप निकालनी है वहां पे मैंने एक छोटा सा सेगमेंट ले लिया, उस सेगमेंट को करके जूम मैंने एक स्ट्रेट लाइन बना ली, क्योंकि वो छोटा सेगमेंट मुझे लगभग एक स्ट्रेट लाइन ही दिखेगा। बिल्कुल ओके। तो एक ले लिया मैंने x और एक बहुत ही छोटा सा और आगे जाके ले लिया x plus delta x। तो ये x interval तो आया डेल्टा x। Similarly मेरे को y define करना है। मैंने कहा कि y is a function of x, because ये जो ग्राफ होगा ये y और x के बीच में ही बनाया जाएगा। So y is a function of x, तो जहां पे x is x वहां पे y is fx, और जहां पे x plus delta x y is f x plus delta x। समझ में आया? तो ये जो डेल्टा y आया, ये डेल्टा y आया अपना y2 की वैल्यू जो कि f x plus delta x है, माइनस y1 की वैल्यू जो कि fx है, ये डेल्टा y आया। तो यहां पे जो स्लोप निकलेगी वो कैसे निकलेगी? Slope will be equal to delta y by delta x, which can be written as f x plus delta x minus fx divide by delta x। चमका के नहीं चमका? मैथ्स कर दिया बहुत सारा, Physics पढ़ाने वाले मैथ्स भी कर देते हैं। ओ एस्टॉनिशिंग। तो slope I delta y by delta x, delta y is what? Change in y. So y2 minus y1 divide by x2 minus x1 which is delta x। चमका। समझने वाली ये बात है कि यहां पे जो डेल्टा x है बहुत छोटा है, डेल्टा x is लगभग टेंडिंग टू जीरो, बहुत छोटा डेल्टा x है। कितना छोटा? बहुत छोटा। ठीक है, तो छापो इसको, ये differentiation की स्टार्टिंग हो रही है, अभी differentiation डिफाइन होगा यहां से। छाप लिया, ओके। तो अपने पास differentiation की चर्चा में क्या आया? Slope is f x plus delta x minus f x divide by delta x. तो यहां से स्लोप डिफाइन हो जाएगी किसी भी पॉइंट x पे, पर बशर्ते डेल्टा x बहुत छोटा होना चाहिए। Delta x is very small. Okay, बहुत बढ़िया, शानदार। इस तरीके से हम लोग स्लोप डिफाइन कर देते हैं। तो मैं एग्जाम्पल ले लेता हूं। Example, y is equal to x square, y is equal to x square. क्या ये स्ट्रेट लाइन बनेगा? ना। मैं तुम्हें बताता हूं कि ये ग्राफ कैसे होते हैं। एक दो टाइप के ग्राफ होते हैं, एक y is equal to x square, एक y square is equal to x। Parabola बनते हैं, स्टूडेंट को बहुत कंफ्यूजन आती है कि भाई ये ग्राफ कैसे बनेंगे। तो आज मैं बहुत ही सिंपल सा एक तरीका बता देता हूं <coughs> जिसके बेस पर तुम इन्हें ग्राफ बना लोगे।
एक ग्राफ बनेगा कुछ ऐसे, एक ग्राफ बनेगा कुछ ऐसे। स्टूडेंट को यह कंफ्यूजन होती है कि sir y is equal to x square वाला ये बनेगा या ये बनेगा। तो सुनो, पावर किसकी ज्यादा? X की। जिसकी पावर ज्यादा होगी वो लात मार देता है, ये समझो। पावर किसकी ज्यादा? X की। तो यहां पे x, तो x ने मार दी लात, तो ऊपर को मुड़ गई, ओ ये लात मारी ना, ओ मुड़ गया ऊपर को। तो ये वाला जो ग्राफ है वो y is equal to x square का है, क्योंकि x ने लात मार दी थी, x की पावर ज्यादा थी। यहां पे y square is equal to x, किसकी पावर ज्यादा? Y की। ये इधर क्या है? Y, किसकी पावर ज्यादा? Y की। तो y ने मारी लात, हो, तो ग्राफ मुड़ गया। तो ये ग्राफ हुआ y square is equal to x का, चमका। इस तरीके से ग्राफ बना लेते हैं। पर इनकी चर्चा तो अपने को करनी नहीं थी, अपने तो स्लोप की बात करने वाले थे। ओके, तो मैंने एग्जांपल ले लिया y is equal to x square, ये वाला ग्राफ, ठीक है भाई। मेरे को किसी भी x पे स्लोप डिफाइन करनी है कि भाई x is equal to two पे स्लोप क्या होगी, x is equal to four पे स्लोप क्या होगी, x is equal to eight पे स्लोप क्या होगी, मुझे वो जनरल स्लोप का एक फॉर्मूला बता दो, ठीक। तो मैंने कहा कि स्लोप जो लिखी जाएगी वो लिखी जाएगी f x plus delta x minus f x divide by delta x. समझना क्या है अपने को, डेल्टा x बहुत छोटा है, चमका। देखो पहले x की value x plus delta x डालो, किसमें? फंक्शन में। फंक्शन कौन है? Y। तो y क्या है? X square. इसमें x की जगह क्या डालोगे? X plus delta x. तो फंक्शन हो गया x plus delta x का होल स्क्वायर। हमने x की जगह x plus delta x रख दिया, बस, बाकी y वही रहा, तो वो रख दिया y। समझ में आया? माइनस x की जगह x put कर दो, x में x put करा क्या आया? X square. Okay, divide by delta x. तो ये बन गई स्लोप, यानी कि delta y by delta x, ये स्लोप हो गई, स्लोप। समझे? सॉल्व करते हैं, इसको ओपन कर दो, a plus B का whole square, a square plus b square plus two a b minus x square divide by delta x. तो देखो एक्स स्क्वायर ने एक्स स्क्वायर को मार दिया, तो ये क्या बचा? डेल्टा एक्स से डिवाइड हो गया, ये इधर भी आएगा, तो delta x plus two x ये बचा, स्लोप इतनी बची। डेल्टा एक्स कितना है? बहुत छोटा, टू एक्स तो बड़ा है। अब बड़े में बहुत छोटा ऐड कर दोगे तो क्या ही फर्क पड़ेगा, तो ये लगभग इग्नोर्ड, तो ये कितना आ गया आंसर? Two x. समझ में आई बात? कितना आया answer? Two x. So slope x square की कितनी आई? Two x. अब स्लोप लिखने का तरीका बता देता हूं, क्या तरीका है।
ये delta y by delta x है स्लोप, लेकिन डेल्टा एक्स बहुत छोटा है। कितना छोटा? बहुत छोटा। तो डेल्टा वाई भी बहुत छोटा। Physics में जो बहुत छोटा डिफाइन होता है ना, वो डी से डिफाइन होता है। किससे डिफाइन होता है?
डी से।
बिल्कुल। तो हम लोग इसको लिखते हैं dy by D x, चमका। सो स्लोप Physics में जो छोटी छोटी चेंजेस आ रहे हैं, तो वहां पे हर एक पॉइंट पे जो स्लोप डिफाइन होगी वो dy by D x लिखा जाता है। ये लिखने का तरीका है। Is equal to two x. X square के लिए dy by d x is equal to two x. इसी को differentiation बोलते हैं, यही differentiation है। This is called differentiation. कि भाई हमने y को x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर दिया, हमने dy by dx निकाल दिया। चमका, बहुत सही। एक और रिप्रेजेंटेशन होती है लिखने की, हम लोग लिखते हैं y डैश। कई बार y डैश लिख देते हैं। Y डैश का मतलब भी है y का differentiation. So y dash can also be written as 2x। चमका। So y dash means y का differentiation. So this is the differentiation of y with respect to x, है ना। Y का differentiation करा x के रिस्पेक्ट में, ये रहा, उसकी वैल्यू आई 2x। और लिखने का तरीका या तो dy by dx लिख लो या फिर y डैश लिख दो। Y डैश की वैल्यू भी कितनी आई? 2x। समझ में आ रहा है? प्रूव करा हमने कि y डैश 2x आया। Differentiation of x square is 2x। कोई तकलीफ?
No sir.
बहुत बढ़िया। तो एक एग्जांपल और करो, खुद से करो अब। Y is equal to x cube ले लो, y is equal to x cube. इसकी स्लोप देखो क्या आ रही है, इसका differentiation करो, देखो क्या आ रहा है। Y is equal to x cube, देखो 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 मजा आएगा। X क्यूब करो करो करो, मजा आएगा। देखो y डैश या फिर dy by dx मैंने लिखा, कितना आया? पहले x की वैल्यू क्या पुट करूंगा? X प्लस डेल्टा x। तो y कितना बन गया? X प्लस डेल्टा x का होल क्यूब। फिर क्या पुट करूंगा? X, तो x cube divide by delta x। यहां पे डेल्टा x कितना है? बहुत बिल्कुल।
छोटा।
सुनो इधर, तो इसको ओपन कर दो, a प्लस बी का whole cube, a cube plus b cube plus three a b square plus three b a square minus x cube तो था ही, डिवाइड बाय डेल्टा x। चमका के नहीं चमका? बिल्कुल। देखो एक्स क्यूब ने एक्स क्यूब को मार दिया, क्या बचा? Delta x cube हाँ जी, plus three x delta x का square plus three delta x x का square divide by delta x. हाँ कि ना? बिल्कुल सर। तो डेल्टा एक्स से डिवाइड कर दो, क्या बचेगा? Delta x square plus three x delta x plus three x square, यही बचा d y by d x. हाँ कि ना? बिल्कुल। डेल्टा एक्स कितना है सर? बहुत बिल्कुल।
छोटा।
तो डेल्टा एक्स स्क्वायर भी बहुत छोटा, लगभग zero. X into delta x भी बहुत छोटा, लगभग जीरो। क्या बचा? Three x square. X square का आंसर क्या आया था? Two x. X cube का क्या आया? Three x square. ये हमने प्रूव कर दिया। तो अब हमने प्रूव कर लिए हैं। अब हम लोग differentiation के बारे में सीख चुके हैं कि differentiation कैसे करना है। तो मैं तुम्हें कुछ रूल्स बताता हूं और कुछ एग्जांपल्स करते हैं जिसके ऊपर differentiation अपने और क्लियर आउट हो जाएगा। ठीक है, चलो तो हम लोग रूल्स के साथ differentiation की चर्चा करते हैं। First rule is differentiation of constant. First rule, constant का क्या differentiation होगा? Example, y is equal to three. Y is equal to three, it means it is a straight horizontal line. ये x, ये y, y is equal to three, तो ये लाइन हुई। इस लाइन की स्लोप क्या होती है? जीरो। क्या होती है? जीरो। सो कांस्टेंट का differentiation क्या लिखा जाएगा? जीरो। अगर ये फोर होता तब भी जीरो आता, अगर ये, अ, टू होता तब भी जीरो आता। तो कोई भी कांस्टेंट हो, है ना, कोई भी कांस्टेंट, मैं कांस्टेंट को c लिख देता हूं, तो c का differentiation कितना आएगा? जीरो। कांस्टेंट का differentiation is ठीक, बहुत बढ़िया, शानदार।
zero.
आगे देखो, सेकंड is power rule. क्या पावर रूल? पावर रूल क्या कहता है सुनो। Example, y is equal to x raise to power n, कि भाई n कुछ भी है, अगर n zero हो गया तो x की पावर जीरो वन, फर्स्ट वाले केस में चला जाएगा, differentiation जीरो हो जाएगा। ठीक है, n can be anything. तो उस केस में क्या होगा, देखो जब x square का differentiation किया था वो टू एक्स आया था, जब x cube का किया था तो वो थ्री एक्स स्क्वायर आया था। क्या पावर तुम्हें नीचे उतरती नजर आ रही है? दो था नीचे उतर के दो हो गया, तीन था नीचे उतर के तीन हो गया, मतलब जो पावर है पहले तो नीचे उतरती है। देखो तो मैंने लिखा कि dy by dx, power को नीचे उतारो, उतार लिया। अब जो x की पावर है वो कितनी बची वो देखते हैं। पहले पावर कितनी थी? दो, अभी कितनी हो गई? एक। पहले पावर कितनी थी? तीन, अभी कितनी हो गई? दो। क्या पावर एक से घट जाती है?
तो x की जो पावर है वो पहले n थी, अभी घट के n minus one हो गई। चमका। So for x raise to power n differentiation is n x raise to power n minus one. समझ में आई बात? ओके, एग्जाम्पल कर लेते हैं। लिखो example, x raise to power eight, x raise to power minus two करो, differentiation करना है इनका। तो इसका differentiation क्या होगा? इसका differentiation लिखा जाएगा y dash is equal to power उतारो एट, पावर एक से कम कर दो, x की एट थी तो x की पावर कितनी रह जाएगी? सेवन। चमका, बिल्कुल। इसका देखो पावर माइनस टू है, नीचे उतारो minus two x raise to power, पहले कितनी थी? माइनस टू, एक से कम कर दो, minus two minus one minus three, चमत्कारी माइनस वन बोल रहे हैं, माइनस थ्री। समझ में आया? तो ये differentiation का पावर रूल कि भाई पावर को नीचे उतार लो, मल्टीप्लाई कर लो और बाकी बची पावर को वन से माइनस कर दो, मतलब माइनस वन कर दो। चमकाना, बहुत बढ़िया, शानदार। तो ये दो रूल हो गए। और सुनो, और भी रूल होते हैं differentiation के। <clears throat> हाँ, सन्नाटे। Constant multiple rule, constant multiple rule. मान लो कि कांस्टेंट कुछ मल्टीप्लाई है, example y is equal to three x square, ये है। मान लो कि पहले ही एक कांस्टेंट आ रहा है, तो क्या करें? देखो कांस्टेंट को अलग साथ रखो, बस। अलग साथ रखो का मतलब ये नहीं है कि अलग करो और साथ रखो, मतलब कि तुम कांस्टेंट को भूल जाओ, लिखे रहने दो साथ में, बाकी चीज की चिंता करो। बाकी कौन है? एक्स स्क्वायर। तो इसका differentiation कैसे लिखा जाएगा? Y dash is equal to three को थ्री रखो, चिंता ही मत करो, एक्स स्क्वायर पे फोकस करो। एक्स स्क्वायर में कैसे differentiation करेंगे? पावर को नीचे उतारेंगे, ठीक है भाई, ये रहा पावर, नीचे उतर गया, और एक्स की पावर टू से माइनस वन हो जाएगी, तो two minus one is one. बाकी जो थ्री था वो मल्टीप्लाई में रखो, जो भी तुम्हारा साथ में मल्टीपल था उसको मल्टीप्लाई करके रखो, तो क्या बन जाएगा ये? सिक्स एक्स। क्या बना? Six x. चमका। एग्जाम्पल कर लेते हैं, y is equal to three x raised power minus three, कितना बनेगा? थ्री तो मल्टीप्लाई में रहा sir, y dash is equal to, अच्छा ये लिखना है कि ये y dash है, बच्चे क्या करते हैं इसको नहीं लिखते, is equal to मतलब क्या ये इसके बराबर होगा? हाँ, इसको y dash लिखो कि भाई ये और ये सेम थोड़ी ना है, ये इसका differentiation लिखा जा रहा है, तो इक्वालिटी नहीं लगा सकते, y dash लिख रहे हैं हम लोग। चमका, ठीक। तो थ्री तो थ्री रखा, x की पावर जब माइनस थ्री से उसको उतारा तो इंटू माइनस थ्री, बाकी कितनी बची पावर? X की पावर माइनस थ्री थी, एक और घटा दो, कितना हो गया? माइनस फोर। तो कितना आंसर आया? Minus nine x raised power minus four. चमका, बहुत बढ़िया, शानदार। और एक कर लो, y is equal to X raise to power seven by seven, इसका करो। अभी कांस्टेंट मल्टीप्लाई क्या है? वन बाय सेवन। अब वन बाय सेवन इसका मल्टीप्लाई में है ना, उसको वैसे ही रखो। सो वाई डैश या dy by D x लिखी दो, सन्नाटे पूछेंगे पता नहीं क्या लिख दिया। Dy by d x is equal to one by seven वैसे ही रहने दो। हाँ सर, x की पावर सेवन, सेवन को नीचे उतारो, उतार लिया सर। X की पावर एक से घटा दो, seven minus one six, sir seven ने सेवन को मार दिया, x की पावर सिक्स। ओहो बहुत बढ़िया, शानदार। समझ में आ रही है बात? ठीक है, तो ये तीन रूल पढ़ लिए हमने, कांस्टेंट मल्टीपल वाला रूल है ना। और रूल पे चर्चा करते हैं, फोर्थ रूल की बात करते हैं भाई। क्या कहता है differentiation का फोर्थ रूल? देखो, सुनो और समझो। फोर्थ रूल है एडिशन रूल या सब्ट्रैक्शन रूल। एडिशन या सब्ट्रैक्शन दोनों एक ही में लिख देता हूं, एडिशन या सब्ट्रैक्शन रूल। कैसे? मान लो एग्जांपल के तहत करता हूं, y is equal to x seven plus three x cube, कुछ ऐसा लिखा हुआ है कि भाई दो टर्म है y में, एक नहीं है, दो फंक्शन है y के। तो क्या करेंगे? कुछ नहीं करना। <laughs> ये एक फंक्शन है, ये दूसरा फंक्शन है, इसको डिफरेंशिएट करो, इसको डिफरेंशिएट करो, बीच में जो साइन है लगा दो। सिर्फ एडिशन और सब्ट्रैक्शन की बात कर रहा हूं अभी के लिए। जैसे y dash is equal to, इसका differentiation करो, सेवन नीचे उतार लो, उतार लिया सर, पावर एक से कम कर दो, कर दी सर, बीच में जो है साइन लगा दो, लगा दिया सर, तीन को तीन रखने दो, एक्स क्यूब थ्री को नीचे उतारो, उतार लिया सर, पावर एक से कम कर दो, कर दी सर। तो क्या बन गया? सेवन एक्स की power six plus nine x square. तो जो है सिंबल वो रखने दो, माइनस होता तो माइनस लगा दो, क्या चिंता क्या है अपने को, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बहुत बढ़िया चमका। तो ये हो गया अपना एडिशन रूल या सब्ट्रैक्शन रूल, ठीक, ओके। एक आता है प्रोडक्ट रूल। प्रोडक्ट रूल, अगर दो फंक्शन प्रोडक्ट में हो, कैसे? सुनो कि y is equal to two x plus one into three x square minus two x, कुछ ऐसा है कि सर ये भी एक फंक्शन है, ये भी एक फंक्शन है। चमत्कारी क्या करते हैं, सब मल्टीप्लाई करेंगे, पहले टू एक्स को इससे मल्टीप्लाई, फिर टू एक्स को इससे मल्टीप्लाई, फिर वन को इससे मल्टीप्लाई, फिर वन को इससे मल्टीप्लाई, पूरा खोल देंगे, फिर कुछ ऐसा चमत्कार कर देंगे बीच में, sir plus minus plus minus सब कर देंगे, लंबा हो जाएगा। डायरेक्ट तरीका बताता हूं। और जरूरी नहीं है कि तुम्हें फंक्शन इतने सिंपल मिले, हो फंक्शन बहुत डिफिकल्ट ही मिल सकते हैं, जहां पे तुम सिर्फ प्रोडक्ट रूल ही लगा के सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। तो उसकी बातचीत करने वाला हूं, प्रोडक्ट रूल की बात करने वाला हूं। क्या अपने पास y में दो फंक्शन है, एक u function मान लो, एक v function मान लो, कि भाई y is equal to u into v लिखा हुआ है। U is a function of x, yes, u is equal to two x plus one, v is a function of x, yes, v is equal to three x square minus two x.
तो y u और v पे डिपेंड कर रहा है और u x पे डिपेंड कर रहा है और v x पे डिपेंड कर रहा है। चमकी बात। So y is a product of two different functions. तो ऐसे कुछ केस है, यही प्रोडक्ट रूल है, उसकी बात कर रहे हैं। ठीक, सुनो, y dash कैसे निकाला जाता है, differentiation इसका कैसे निकाला जाता है। तो पहले फंक्शन को तुम वैसे के वैसे रखो, इनटू दूसरे फंक्शन का differentiation लिखो, डैश मतलब differentiation, प्लस प्लस लगाना है बीच में। अभी दूसरे वाले को कांस्टेंट रखो, रख लिया सर, और पहले वाले को डिफरेंशिएट कर दो, कर दिया सर। तो ये है प्रोडक्ट रूल। ठीक, एक को कांस्टेंट रखा, दूसरे वाले को डिफरेंशिएट करा, प्लस दूसरे वाले को कांस्टेंट रखा और पहले वाले को डिफरेंशिएट करा। चमका। एग्जांपल यही ले लेता हूं। सो वाई डैश इसमें क्या लिखा जाएगा कि भाई पहले वाले को कांस्टेंट रख लो, रख लेता हूं टू एक्स प्लस वन, और दूसरे वाले को डिफरेंशिएट कर दो, कर देता हूं भाई। थ्री एक्स स्क्वायर का differentiation थ्री तो थ्री रहा, पावर नीचे आ गई तो सिक्स हो गया, थ्री इंटू टू सिक्स, और पावर जो एक्स स्क्वायर थी वो एक से कम हो गई, टू माइनस वन वन, तो एक्स की पावर वन, समझा? ओके is minus. Okay, यहां पे टू एक्स, एक्स की पावर कितनी, माइनस टू तो लिख दिया, एक्स की पावर कितनी है वन, वन को नीचे उतार लो, two into one one, X की पावर कितनी बची जीरो, पहले वन थी ना, कितनी बची जीरो, एक्स की पावर जीरो क्या होता है वन, टेन की पावर जीरो वन, एक करोड़ की पावर जीरो वन, एक्स की पावर जीरो वन, चमका, हाँ, तो इंटू वन, ठीक है। लेकिन अभी खत्म नहीं हुआ, प्लस इसको कांस्टेंट रखो, अभी रख लिया sir, three x square minus two x, okay multiply इसका differentiation, टू एक्स का differentiation टू, अभी अभी तो सुना था, प्लस वन का differentiation, बच्चे वन बोल रहे हैं, सन्नाटे कौन पकड़ूंगा मैं, वन का differentiation, कौन सा differentiation क्या होता है जीरो प्लस जीरो, तो ये पूरा इज द differentiation इसका। समझ में आया पक्का? ओके, और रूल देखते हैं। रूल तो बहुत है भाव, धीरे धीरे सब प्रैक्टिस हो जाएगा। चलो नेक्स्ट रूल की चर्चा करते हैं। कौन सा रूल था ये, देख लेना, नंबर सही लिख रहा हूं ना, सिक्स नंबर लिख रहा हूं पक्का। Okay, divide rule, product rule, divide rule, और भी कुछ बोलते हैं इसको, भगवान जाने। डिवाइड रूल जैसे कि y is equal to three x plus two divide by four x square minus eight, कुछ ऐसा।
डिवाइड में एक फ़ंक्शन ऊपर वाला, एक फ़ंक्शन नीचे वाला। मतलब y is equal to कुछ u by v types है कि भाई ऊपर वाला एक फ़ंक्शन x का और नीचे वाला एक फ़ंक्शन x का। Y is equal to u by v है ना? डिवाइड रूल है। प्रोडक्ट रूल नहीं है, डिवाइड रूल है। इसको कैसे करेंगे? सुनो, इसका differentiation y dash is equal to नीचे वाला कौन है? V। पहले तो उसका डिनोमिनेटर में रखो स्क्वायर, तो v square कर दिया। समझना इसको, क्या रखा हमने? V square, ठीक है भाई। फिर नीचे वाले को रखो कांस्टेंट, यहाँ पे रखा, ऊपर वाले का करो differentiation, कर दिया। नीचे वाला समझ लो, नीचे वाला ना वो है पहलवान है, नीचे वाला बड़ा बंदा है, तो पहले तो नीचे वाले ने अपना स्क्वायर कर दिया, फिर नीचे वाला बोला कि पहले मैं कांस्टेंट रहूँगा, तो नीचे वाला पहले कांस्टेंट रह लिया, ऊपर वाले ने बोला ठीक है भाई तू रह ले, मैं डिफरेंशिएट हो जाता हूँ, तो हो गया ऊपर वाला differentiation. समझ में आया? माइनस, यहाँ पे माइनस आता है, ध्यान रखना। प्रोडक्ट रूल में क्या आता था? प्लस, यहाँ पे माइनस। पहले कौन कांस्टेंट रहेगा? नीचे वाला, ऊपर वाला डिफरेंशिएट हो गया। अब ऊपर वाला बोलेगा मेरे को भी, मेरे को भी कांस्टेंट होने दो, मेरे को भी कांस्टेंट, हाँ तो ऊपर वाला हो गया कांस्टेंट और नीचे वाला हो गया differentiate. So this is product rule, sorry divide rule. हा हा हा, नीचे वाले का स्क्वायर, नीचे वाला कांस्टेंट, ऊपर वाले का differentiation माइनस ऊपर वाला कांस्टेंट, नीचे वाले का differentiation. ये एग्जांपल सॉल्व कर देता हूँ। तो y dash is equal to नीचे वाले का स्क्वायर कर दो, बहुत simple, four x square minus eight का होल स्क्वायर, ठीक है भाई। फिर नीचे वाला कांस्टेंट रख दिया, रख दिया भाई four x square minus eight, okay multiply ऊपर वाले का differentiation, थ्री एक्स का differentiation थ्री, चमक गया होगा अभी तक तो, प्लस जीरो, टू का differentiation जीरो, माइनस ऊपर वाला कांस्टेंट कितना, three x square plus two, फिर नीचे वाले का differentiation फोर एक्स स्क्वायर का differentiation फोर तो फोर रहा, इंटू एक्स स्क्वायर, टू को नीचे लेके आए टू, एक्स की पावर कितनी बची, पहले दो थी अब कितनी हो गई वन, ठीक है, two x minus eight, eight का differentiation जीरो, कहानी खत्म, ये लो हो गया differentiation, चमका, बहुत सही, ठीक है।
हाँ जी सर।
सो ये हुआ डिवाइड रूल। कुछ और पार्ट्स की बात करता हूं, कुछ और रूल्स की चर्चा करता हूं, जैसे कि सेवेंथ रूल। सो कुछ अपने फंक्शंस होते हैं जैसे कि साइन फंक्शन, कॉस फंक्शन, तो उन रूल्स की चर्चा करते हैं। मान लो कि दिया हुआ है कि y is equal to sine x, याद रखना इसको अपने को, y is equal to sine x, तो इसका differentiation क्या होगा? सो, लिखा गया कि y dash is equal to, याद रखना sin x का differentiation होता है cos x, क्या होता है? Cos x, ठीक। Y is equal to sin x, so y dash is equal to cos x, the differentiation of sin x is cos x, याद रखना। एक और Y is equal to cos x, अगर cos x है तो इसका differentiation क्या होगा? याद रखना इसका differentiation होता है माइनस साइन x। धीरे धीरे प्रैक्टिस करोगे तो ये याद हो जाते हैं। साइन x का differentiation cos x होगा और cos x का differentiation माइनस साइन x होगा। तो ये आठ रूल बेसिक जो रूल्स हैं अपने differentiation के, अगर ये अपने को याद है ना तो differentiation बड़ा स्मूथ जाता है, मजेदार। Differentiation हर जगह यूज होगा, Physics में बता रहा हूं, ग्यारहवीं बारहवीं हर जगह तुम differentiation का यूज कर रहे होगे, और मैकेनिक्स में तो खास करके differentiation का रूल यूज करते हैं हम लोग, तो समझते रहना, ठीक है। कोई तकलीफ?
नो सर.
पक्का?
जी सर।
नेक्स्ट हम लोग एक रूल के बारे में चर्चा करते हैं, वो भी काफी इंपॉर्टेंट है। सुनो, वो रूल का नाम है चेन रूल। चेन रूल, ठीक, differentiation में चेन रूल। मान लो कि अपने को दे रखा है y is equal to sine three x, ठीक है, साइन x की जगह साइन थ्री एक्स दे रखा है। इसको डिफ्रेंशिएट करना है अपने को, dy by D x निकालना है। ओके, कैसे करना है सुनो। सबसे पहले तुम्हारे पास क्या टर्म है, तुम्हारे पास साइन समथिंग, पहले तो इसका differentiation कर दो, क्या आएगा साइन का differentiation कॉस। तो सबसे पहले तो आया कॉस समथिंग, समथिंग कौन है थ्री एक्स, तो कॉस थ्री एक्स आ गया। ओके, बहुत बढ़िया, शानदार। अच्छा, इसके बाद तुम साइन के अंदर घुसो, साइन के अंदर घुस गए, क्या मिला थ्री एक्स। अब थ्री एक्स का differentiation करो, थ्री एक्स का differentiation कितना आएगा थ्री, कितना आएगा थ्री इंटू थ्री, तो ये आ जाएगा थ्री कॉस थ्री एक्स। चमका चमका चमका, ओके। तो चेन रूल कहता है कि हम लोग तब तक अंदर घुसते जाएँगे जब तक अपने को इंटू वन ना मिल जाए। तो अभी भी हमने थ्री एक्स के अंदर घुसे तो उसका डिफरेंस थ्री मिला, फिर उसके बाद एक्स रह गया, एक्स का differentiation वन, तो इंटू वन लिखा हुआ है। चमका। थोड़ा एक और एग्जांपल लेता हूं, क्लियर हो जाएगा। मान लो कि अपने को दे रखा है, अ, y is equal to two x plus one का whole square, two x plus one का होल स्क्वायर दे रखा है। मैं एक तो तुम्हें जनरल differentiation करके दिखाता हूं इसका, जैसे कि, अ, इसको तुम एक्सपेंड कर दो, ये हो जाएगा four x square plus one plus four x, इसका differentiation कर दो, क्या बन जाएगा dy by d x will be equal to, power नीचे आ गई एट एक्स, वन का डिफरेंस जीरो और फोर एक्स का फोर, ये बनना चाहिए। क्या मैं सही बोल रहा हूं? हाँ। पर अगर मेरे को इसका डायरेक्ट differentiation करना है, सुनो क्या चीज लिखी हुई है तुम्हारे पास, तुम्हारे पास समथिंग का स्क्वायर है। क्या है? समथिंग का स्क्वायर। समथिंग के स्क्वायर का differentiation क्या होगा? पावर नीचे ले आओ, कितनी आ गई टू, और जो भी बचा उसकी पावर एक से कम कर दो। टू एक्स प्लस वन की पावर कितनी थी? दो, एक से कम कर दो, कितनी बच गई? एक। टू एक्स प्लस वन लिख दिया। समझे समझे समझे? ओके। और सुनो, अब मैं इसके अंदर घुस जाता हूं। समथिंग स्क्वायर की बात करी थी ना पहले, अब मैं समथिंग के अंदर घुसता हूं। समथिंग क्या है? टू एक्स प्लस वन। अब इसका differentiation करो, हम लोग अंदर घुसते जाएंगे जब तक इंटू वन ना हो जाए। अब ये अंदर घुस गए, अब इसका differentiation two x plus one का differentiation टू इंटू टू, क्या बन गया ये? एट एक्स प्लस फोर। मिला ना वही, ये वही मिला ना, चमका। मतलब हम लोग अंदर घुसते जाएंगे जब तक अपने को इंटू वन ना मिल जाए। So this is chain rule. मैं तुम्हें कुछ क्वेश्चन देता हूं तो उसको सॉल्व कर लेना। बड़ा क्वेश्चन दे देता हूं एक ही जरूरत, वो उसको कर लो, एक क्वेश्चन में सारा चेन रूल समझ में आ जाएगा। दे दूं पक्का? ओके, लिखो फिर। छाप लिया ना इसको? हाँ ठीक। तो मैं डायरेक्ट क्वेश्चन दे देता हूं एक, मजा आ जाएगा तुम्हें। सुनो, बढ़िया question. Y is equal to sine of 3 cos 8x, इसको करो, निकालो differentiation y डैश। सबसे पहले क्या है मेरे पास, सुनो, कर लिया। अब सुनो मेरी बात, साइन समथिंग कर दो differentiation, कितना आया? Cos something. Okay, cos 3 cos 8x, okay into, अब इसके अंदर घुस जाओ, ये लो, अब इसके अंदर घुस गए, 3 cos 8x, इसका differentiation करो, 3 cos 8x का differentiation क्या आया? 3 माइनस साइन 8x, ये आया। 3 cos 8x का 3 तो 3 रहा, और cos 8x का माइनस साइन 8x, समझ में आया? ओके। अब इसके अंदर घुसो, क्या मिला? 8x, तो 8x का डिफरेंस करो, क्या मिला? 8 इंटू 8। अब 8x के आगे क्या है? x, x का डिफरेंस 1, ठीक है भाई, खत्म हो गया। So this is chain rule, समझ में आया पक्का? ओके, और एग्जांपल कर लो। Cos 3x, y is equal to cos 3x, find y dash. सबसे पहले cos something minus sin something, अब समथिंग के अंदर घुसो, 3x, 3x का differentiation 3, सो इंटू 3, बस इतना अपने Physics में काम क्या काम आएगा। चमका पक्का, ठीक। चलो कुछ क्वेश्चंस करते हैं, छाप दो क्वेश्चंस को, एग्जाम्पल लिखे हुए हैं, करो, हो गए। चलो देखते हैं एक करके। Y is equal to eight x cube plus three x raised power minus three, differentiation करना है, y dash is equal to 8 constant है, साथ में मल्टीप्लाई रहेगा, 3 ऊपर से आ गया नीचे, तो 8 इंटू थ्री ट्वेंटी फोर, पावर x की एक से कम कर दो तो 2 रह गई, ओके। फिर प्लस 3 कांस्टेंट है, हाँ, माइनस थ्री नीचे आ गया, 3 into minus three minus nine, और पावर एक से कम, पहले कितनी थी? माइनस थ्री, एक से कम मतलब माइनस फोर हो गई। समझ में आया? ओके, दूसरे की चर्चा करते हैं। थ्री लिखा हुआ है, रहने दो थ्री को। साइन एक्स का differentiation cos x, cos x plus one by three है, ठीक है, वन बाय थ्री रहने दो। कॉस एक्स का differentiation minus sine x, minus sine x. Okay, बहुत बढ़िया, शानदार। ठीक, नेक्स्ट की बात करते हैं। Y dash is equal to minus seven, minus seven रहा। ओके, माइनस सेवन ये पावर वाला नीचे आ गया, so into minus seven. Power कितनी थी एक्स की? माइनस सेवन, एक से कम कर दो माइनस एट, चमत्कारी माइनस सिक्स कर दिया होंगे कहीं तो, सन्नाटे। कितनी आएगी? Minus eight. Okay, minus five, x की पावर कितनी है? पांच, नीचे उतारो ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, five five twenty five, x की पावर पांच थी, एक से कम कर दो चार रह गई, तो क्या लिखा जाएगा ये? Minus seven minus seven forty nine, so forty nine x raised power minus eight minus twenty five x raised power four. हाँ कि ना? बिल्कुल। अच्छा, इसकी बात करता हूं, चलो इसी की बात कर लेता हूं। टेन एक्स को क्या लिख सकते हैं? Sine x by cos x. हाँ कि ना? बिल्कुल। कौन सा रूल लगेगा? डिवाइड वाला, क्वोशेंट रूल बोलते हैं उसको, डिवाइड वाला, है ना। तो इसका differentiation पहले नीचे वाले का स्क्वायर करो, कर दिया सर कॉस स्क्वायर एक्स, कर दिया सर स्क्वायर। फिर नीचे वाला कांस्टेंट रखो, रख दिया सर। ऊपर वाला का differentiation करो, साइन एक्स का differentiation कॉस एक्स, कर दिया सर, माइनस ऊपर वाले को कांस्टेंट रखो, रख दिया सर। और फिर नीचे वाले को डिफरेंशिएट करो, कॉस एक्स का differentiation minus sine x, minus इधर लगा दिया। ऊपर क्या बन गया? Cos square x plus sine square x, ये क्या होता है? वन। अरे सन्नाटो, cos square x plus sine square x one नहीं होता? हाँ, कितना होता है? वन। तो ये बन गया one by cos square x. Cos का इनवर्स क्या होता है? सिकेंट। क्या होता है? सिकेंट। तो ये बन गया secant square x. So tan x का differentiation सीकेंट स्क्वायर एक्स, चमका। टेन एक्स का differentiation secant square x. Similarly तुम कॉट एक्स का differentiation भी कर सकते हो, cot x will be cos x by sine x, similar way से कर सकते हो, समझे? ठीक, इसकी चर्चा करते हैं। अभी स्पेस नहीं बचा, बना लो स्पेस, तो क्या है, अपना ही तो बोर्ड है। ठीक है, ये, ये भी वही डिवाइड वाला, तो y dash is equal to नीचे वाले का स्क्वायर, नीचे कौन है? थ्री एक्स माइनस वन, रख दिया भाई। फिर नीचे वाला कांस्टेंट रख लो, रख दिया भाई। फिर ऊपर वाले का differentiation करो, ऊपर में टू एक्स का differentiation टू, फाइव का जीरो, ओके माइनस ऊपर वाला कांस्टेंट रखो, रख दिया भाई टू एक्स प्लस फाइव फिर नीचे वाले का differentiation करो। नीचे वाले का differentiation क्या आएगा? थ्री एक्स का थ्री और वन माइनस वन का ज़ीरो तो ये हो गया। मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई कर लेना और देख लेना तो। आ गया differentiation बिल्कुल सही बात, है ना? सो, ये कहानी हुई अपनी differentiation की जिसमें हम लोगों ने differentiation करना सीखा कुछ रूल्स पढ़े और उन रूल्स के आधार पर हम लोग differentiation करते हैं। चमका ओके इसकी प्रैक्टिस करना। नीचे Assignment में differentiation के क्वेश्चंस हैं तो Assignment करके जाना है अपने को। प्रैक्टिस होएगी उससे। और नेक्स्ट क्लास में हम लोग ये सीखेंगे कि differentiation का Physics में क्या रूल होता है। समझ में आई बात? चिंटू वाली क्लास में आएगा?
हाँ जी सर।
देखते हैं। <laughs> चलो Assignment करना और हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं with applications of differentiation. Till then tata.